Hi mommies and daddies, welcome back to mom.com India आपने news में देखा होगा कि डेंगू अपने peak पे है डेंगू से related alerts इशू किये जा रहे हैं, advisories इशू किये जा रहे हैं कि इस time पे schools को, societies को, parents को क्या करना चाहिए ताकि बच्चों को हम डेंगू से protect कर सकें यही कुछ tips में आपसे share करने वाली हो इस video में प्लीज इसे जादर से जादर लोगों के साथ share कीजेगा because this is the time to act and protect our kids तो सबसे बहले बात करेंगे बाहर के exposure के पारे में जब बच्चे school जाते हैं, park जाते हैं तो हमारा उन पे control थोड़ा limited होता है घर पे हम बहुत साथी चीज़े कर लेते हैं बढ़ बाहर हम limited prevention कर पाते हैं अब वो prevention क्या है सबसे पहला, डेंगो का मच्चर सबसे ज़्यादा active होता है sunset और sunrise के time पे तो उन hours पे आप बच्चे का बाहर जाना अगर हो सके तो avoid करें दूसरा, जितना हो सके बच्चे को cover करके बाहर भीजे full sleeves की t-shirts, full pants, socks, shoes इस तरीके से आप बच्चे को cover कीजे cotton की कपड़े पिनाई है because इस time पे weather बहुत humid है but light color के कपड़े पिनाई है dark colors मच्चरों को attract करता है तो इस तरीके से बच्चे को breathability भी रहेगी और full coverage भी रहेगी क्योंकि डेंगू का मच्चर generally leg पे काटता है और अगर बच्चे की height चोटी है तो arms पे भी काट सकता है तो इस तरीके से उसे एक natural protection मिलेगी तीसरा, बच्चों के लिए बिलकुल safe mosquito replant products design किये जाते हैं, जो market में available भी है तो आप उन्हें यूज़ कीजे मैं इसके लिए recommend करूँगी mama earth की mosquito replant range इसमें आपको बहुत साइव variety मिल जाती है यह 100% safe है, इसमें कोई toxins नहीं है यह date free है which is very very important when using it for kids और 100% natural ingredients से इसे बनाया गया है ताकि यह natural तरीके से बच्चो को protect कर सके मेरे इसमें दो favorite products हैं जो मैं बहुत time से अपने बच्चों पर use कर रहे हूँ पहला है यह mosquito replant patches तो यह जो patch है, यह waterproof है fabric patch है, आप इसे किसी भी fabric पर लगा सकते हो चाहे आपने बच्चे की t-shirt के पीछे लगा दिया चीज है कि यह newborn baby onwards से 10 years तक के बच्चों पर आप इसे use कर सकते हो तो मैं भी हमेशा से अपने baby की back पर इसको ज़रूर लगाई रखती हूँ और दूसरा अगर आपके बच्चे तीन महीने से बड़े हैं और मान लीजी आप उन्हें full sleeve clothing नहीं पहना सकते उनका कोई ना कोई area exposed है या उन्हें किसी sports के लिए जाना है जहां पर उनको half pant पहनी की ज़रूत है तो आप ये spray यूज़ कीज़े ममाद का ये mosquito replant spray भी बहुत ज़्यादा effective है guys इसको बस shake किया और एक बार spray कर दिया ये अच्छे से skin पे spread हो जाता है आपको कुछ करनी की ज़रूतनी होती initially एक strong fragrance आती है जो भी धीरे-धीरे subside हो जाती है बिलकुल natural oils से इसको बनाया गया है जैसे lemongrass, citronella, peppermint, eucalyptus, caster इस तरीके के oils जो naturally mosquitoes को दूर रखते हैं ये भी up to 12 hours की protection देता है और बहुत effective है ये products ममाद की website पे है, app पे है आपको 20% discount मिलेगा अगर आप मेरा coupon code use करते हैं momcom2023 otherwise अब तो retail stores खुल गए हैं वहाँ से ले लीजे Amazon, Flipkart, Nika, आपके chemist के पास भी ये available होगा इस पे especially लिखा भी गया है कि protects from dingo, malaria and chicken gonia तो हर तरीके के मच्चे से ये अच्छी protection देता है चौती चीज़ आप ये कर सकते हैं कि schools में, अपनी society में, अपने आसपस जो community है वहाँ पे discuss कीजे, अगर कोई drainage है, कोई pond है, जहाँ पे खड़ा पानी रहता है तो वहाँ पे कोई medicine डाली जा सकती है, ऐसी fish डाली जा सकती है, जो mosquito का egg होती है, उसको खालेती है आप anti-lava treatment करा सकते हैं, fumigation करा सकते हैं तो ये सारी चीज़े करा के आप जो आसपस की surrounding है, वो clean करा सकते हैं पीचर से discuss कीजे कि school में mosquito prevention के लिए क्या हो रहा है अब बात करती हूँ, घर के rules बिलकुल simple है, घर को आपने जितना हो सके clean रखना है घर में कोई dark corners नहीं होने चाहिए, बहुत जादा घर को भर के मत रखें क्योंकि जब हम बहुत सामान घर में भर देते हैं, तो वहीं मच्छर अपना घर बना लेते हैं दूसरा अपने खिडकी और दरवाजे sunrise और sunset के time पे और उसके आसपास के hours में बंद कर दीजे बिकुज वही time होता है जब मस्कीटो आपके घर में enter करता है हो सके तो एक अच्छी quality का mesh लगवाली जिससे हवा भी आती रहीगी आपको पूरा दरवाजा बन करने की जरूतनी है और मच्छर भी नहीं आएगा आप चाहिए तो एक odomose plant भी लगा सकते हैं अपने घर के बाहर जिसकी fragrance से naturally mosquitoes थोड़ा दूर रहते हैं आप sunrise और sunset के time पे अपने घर के बाहर coil भी जला सकते हैं जिसकी खुश्बू से mosquitoes अगेन आपके घर के बाहर ही रहेंगे अंदर माँ जलाएगा क्योंकि इससे बच्छों को थोड़ी suffocation या irritation हो सकती है अगर आपके area में मचरों की problem है और डिंगों की cases आ रहे हैं तो मैं तो suggest करूँगी घर में भी बच्चों को full sleeves की clothing पे नाइए and that is the safest, especially so the way full sleeves की clothing is a must अगर आपके घर में चोटा baby है, 6-7 महीने से चोटा है बच्चा newborn baby है तो please उसे mosquito net में रखिए baby friendly safe mosquito net market में available होते हैं which is a must have मैंने ये plumbery का mosquito net अपनी daughter के लिए सबस्यादा use किया, इसका link में description box में दे दूंगी बड़ अगर आप एक बड़ी family है, सब लोगी कठे सोते हैं, तो आप bed nets भी ले सकते हैं, जिनको आप morning में हटा सकते हैं या amazon पे मिल जाएगा या बहर आपके local market में भी आराम से इस ताइन पे sale पे आपको मिल जाएगा that's it guys, इस तरीके से अपने loved ones को, बच्चों को, खुद को हम ऐसे dangerous mosquitoes से बचा सकते हैं देंग को जो strain इस ताइम पहला है, वो है type 2 strain जो बहुत ही severe है, डेली में यही strain सबसे जादा samples में निकल के आ रहा है which is a matter of concern, इसलिए सब को जादा ध्यान रखने की सरोत है so make sure every day आप इस बात के बारे में सोच रहे हैं कि मैंने क्या सारे checks करे, क्या मैंने बच्चों को replants लगाए, क्या खुद पर मैंने replants लगाया बाहर जाने से पहले and क्या मैं और मेरी family पूरे तरिके से protected है so इसी के साथ इस वीडियो को end करते हैं, thank you so much for watching this video Mamat की website से जब आप कुछ लेते हैं, तो आपके order को link करते हैं to a tree that they will plant on your behalf which is an excellent initiative because 2015 तक वो 1 million trees plant करने वाले हैं so go ahead and be a part of this goodness initiative, thank you